हेलो my dear friends, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी अच्छी हूँ। तो हम लोग जा रहे हैं कटनी और आज हम लोग बस से जा रहे हैं। तो हम लोग ना बहुत ज़्यादा भीड़ में फंस चुके थे बस में, मतलब मीन्स अंदर बहुत ज़्यादा भीड़ थी और ऐसे आने जाने की ना जगह नहीं थी, ऐसे वाली भीड़ थी। फिर बड़ी मुश्किल से ना बिलायत कला से हमको सीट मिली। तो पहले मैं बैठ गई और खाला थोड़ा बताई ना जैसे दूर थी, तो फिर मैंने खाला को बुलाया कि खाला आप भी जल्दी से आ जाओ और बैठ जाओ। और उस दिन ना मौसम इस तरीके से बना हुआ था, तो ये बिलायत कला का सीन था और हम लोग जैसे घर से निकले ना तो बारिश स्टार्ट हो गई थी। पता तो नहीं था कि बारिश होगी और आपने अभी देखा कि कितनी भीड़ है बस में। तो ये रास्ते का कुछ व्यू है और मौसम बहुत प्यारा लग रहा था। तो इस जगह पे थोड़ा थोड़ा बारिश ऐसे हल्की फुल्की सी हो रही थी, ऐसे हो भी नहीं रही थी, लेकिन ऐसे ग्रीनरी देख के ना बहुत अच्छा लग रहा था। तो मैं थोड़ा थोड़ा क्लिप ले रही थी। और सच में ना ऐसे मौसम में ना सफ़र करने में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। सिर्फ ये रहता है कि आप लोग सिर्फ सफ़र में हो, कहीं उतरना ना हो तो बहुत अच्छा लगता है कि गाड़ी चलती रहे और आप बैठे रहो। तो यहाँ पे ना बड़वारा की क्लिप थी और यहाँ पे बारिश हो रही थी, फिर भी यहाँ पे मैं बच्चों को देख रही थी जो स्टूडेंट जा रहे थे, ये लोग ना आइसक्रीम खाते हुए जा रहे थे। तो मैं बोली देखो कैसे माहौल होता है कि बारिश भी हो रही है फिर भी समझ में नहीं आता इंसान को कि नुकसान कर सकता है। लेकिन ये एज ही ऐसी होती है कि हमें जो चीज़ें लगती हैं ना हम खा लेते हैं, बाद में सोचते हैं कि अगर नुकसान करता है तो ठीक है, नहीं करता तो भी ठीक है। और बहुत अच्छा मुझे लग रहा था। तो खाला मुझे बार बार बोल रही थी जो तुम बाहर बार बार क्लिप ले रही हो ना, ऐसा ना हो कि तुम्हारा मोबाइल बाहर ही गिर जाए। तो मैंने बोला खाला मैं थोड़ा सेफ्टी से कर रही हूँ, टेंशन की बात नहीं है। और आप देख सकते हैं हम कटनी पहुँच गए हैं, लेकिन बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही थी और यहाँ पे और ज़्यादा हो रही थी। तो हम ऑटो से यहाँ पे आ गए थे और मार्केट के अंदर इंटर हो रहे थे। लेकिन ना आप देख सकते हैं बहुत किचपिच सा रहता है ना, तो अच्छा नहीं लगता है। और मैं इतनी क्लिप भी नहीं बना पाई थी क्योंकि ना हर टाइम मोबाइल निकालना और ऐसे मौसम में थोड़ा मुझे सही नहीं लग रहा था। फिर मैंने ऐसे थोड़ा दुपट्टा कवर कर लिया जिससे थोड़ा सिर तो सेफ़ रहेगा और हम लोगों की स्वेटर में ना थोड़ा थोड़ा ऊपर ऊपर से पूरा गीला हो गया था। तो कोई बात नहीं, सेफ़ थे फिर भी हम लोग। और खाला बोल रही थी अपन लोग ना अम्ब्रेला ले आते तो ठीक रहता। मैं बोली वैसे वाली तो नहीं है बारिश, लेकिन हो गया। और फिर जब हम कटनी पहुँचे थे ना उस टाइम समथिंग डेढ़ बज चुके थे। तो हमने बोला खाला पहले कुछ खा लेते हैं, उसके बाद अपना काम करेंगे। तो ये फिर ना टेंशन नहीं रहती कि अभी कुछ खाना भी है, जाके काम में बिजी हो जाओ तो पता भी नहीं चलता कि टाइम कैसे गुजर गया। और बस से आए थे ना तो बहुत बड़ी टेंशन होती है कि अभी जाना भी है, टाइम हो रहा है। तो यहाँ पे करारे करारे भैया जल्दी जल्दी से डोसा बना रहे हैं और हमने जिस तरीके से ऑर्डर किया था उसी तरीके से उन्होंने बनाया है। तो मौसम भी अच्छा था और मुझे ना खानी थी चाट, लेकिन चाट इस समय ना आलू टिक्की की नहीं मिल रही थी, समोसे वाली चाट मिल रही थी। तो फिर मैंने बोला खाला हो गया डोसा खा लेते हैं, आलू टिक्की की ही मुझे अच्छी लगती है वैसे चाट।
तो यहाँ पे डोसा बन के आ गया था हम लोगों का और मैं और खाला सबसे पहले हैंड वॉश किए और उसके बाद फिर यहाँ पे खाना स्टार्ट कर दिए। तो जो थोड़ा सा ना साइड साइड का कुरकुरा हुआ होता है ना तो वो कुरकुरा सा खाने में ना पहले मज़ा आता है। तो पहले हमने वही खाया क्योंकि गर्म बहुत ज़्यादा था। और यहाँ पे ना काफ़ी भीड़ थी, लेकिन थोड़ा देर हमको इंतज़ार करना पड़ा। उसके बाद हम लोगों को मतलब चेयर वगैरह अच्छे से मिली, क्योंकि सारे लोग ऐसे होते हैं ना जो मार्केट में भी होते हैं तो वो लोग सोचते हैं कि चलो अभी थोड़ा पानी गिर रहा है तो अभी थोड़ा बहुत कहीं पे रेस्ट करते हैं तो ज़्यादा टाइम ले लेते हैं, इस वजह से भीड़ ज़्यादा हो जाती है। फिर हम लोग पहुँच गए शॉप और शॉप में हम लोगों ने निकलवाए कपड़े। तो ये कपड़े हम अपने मतलब अपने लिए नहीं ले रहे थे। और आपको पता है कि अभी घर में कपड़े लगने हैं और दुख वाला घर है नानी का तो वो चीज़ें लगती हैं, सबको पता होगा, मैं इतना क्लियर से नहीं बोलूँगी। तो अम्मी और खाला, नानी सब लोगों ने बोला कि जाके कपड़े ले आओ जो लगने हैं। तो मैं और खाला फिर यही शॉपिंग करने आए थे। तो हम लोगों को जिस तरीके से लगा ना, हम लोगों ने लिया। अच्छे अच्छे चॉइस किए थे तो यहाँ पे और भी कस्टमर बैठे थे तो वो भी देख रहे थे। तो यहाँ पे हम लोगों ने काफ़ी कपड़े डिसाइड किए और काफ़ी लिए भी हैं। तो वो सब उस टाइम पे तो मैं क्लिप नहीं बना पाई थी क्योंकि डिसाइड करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, आपको पता है। और दूसरों के लिए अगर करो ना तो बहुत सारी चीज़ें सोचनी पड़ती है। और आजकल पता है कि डार्क सेट ज़्यादा चल रहा है तो डार्क डार्क ना बहुत ज़्यादा से मतलब हमको पसंद आ रहे थे और कलर सेम से फंस रहे थे। तो फिर बहुत मुश्किल से हम लोगों ने पसंद किए, टाइम यहाँ पे ज़्यादा लग गया। फिर यहाँ पे खाला को एक दुपट्टा लेना था और मुझे भी मैचिंग करानी थी। तो हम लोगों ने यहाँ पे लिया और उसके बाद ना यहाँ पे ऐसा हुआ था कि मैं बताई थी ना मैं कुछ ना कुछ कांड करती हूँ, तो यहाँ पे खाला ने भी लिया और मैंने भी लिया। तो मैं फिर यहाँ से निकल के चली गई आगे, वो मैं अभी आके आपको बताती हूँ, नहीं तो कुछ चीज़ें आपको समझ में नहीं आएंगी ब्लॉग में। फिर उसके बाद ना यहाँ पे आप देख सकते हैं बारिश नहीं दिख रही है क्योंकि लोग ना ऊपर से पॉलीथीन कवर किए हुए होते हैं कि नीचे पानी ना आए, क्योंकि शकरी रास्ता होती है मार्केट के अंदर की। और हम लोगों को ना जर्दा वाला चावल लेना था, तो यहाँ से हम लोग चावल पता कर रहे थे, शायद हम लोगों को यहाँ पे मिल जाए। तो ये वाले भैया के यहाँ पे ना एक ही वैरायटी यही वाली थी और वो हमको दिखाए तो हमको इतना सही नहीं लगा यहाँ पे। मैं और खाला देख रहे थे लेकिन हमको सही नहीं लगा, तो हमने इन्हीं से पूछा कि भैया और कहीं पे अच्छा कहाँ पे चावल मिलेगा, तो उन्होंने बोला कि पीछे वाली गली में आपको मिलेगा, आप लोग वहाँ पे देख लें। तो मुझे ये बंदर दिख गया और मैं बोली ये हर जगह अटैक मारते हैं, बिल्कुल ताक में था कि कैसे किसी की नज़र हटे और फिर दुर्घटना घटे वाला कांड वो कर दे। तो यहाँ पे बहुत देख सकते हैं रश था और छोटी-छोटी सी रास्ता होती हैं।
तो यहाँ पे फिर हम लोग आए, एक शॉप थी और इस शॉप में सिर्फ गले का ही काम होता है। तो यहाँ पे हम लोगों ने फिर बोला कि जो हमको चावल चाहिए था भैया मिल जाएगा, तो उन्होंने बड़े अच्छे से बोला हाँ दीदी मिल जाएगा, दो वैरायटियाँ यहाँ पे हैं जो आप बात कर रही हैं, उनमें से आपको जो पसंद आए आप देख लीजिए। तो हमने ये वाला पहले उठाया, तो यही वाला चावल वो था और भैया ने एक और दिखाया। तो फिर हम लोगों ने उसको भी देखा, लेकिन मैंने बोला खाला जो खानसामे ने लिस्ट में बना के भेजा है वही अपन लेते हैं, अपना कुछ दिमाग नहीं चलाते हैं। तो खाला ने बोला तुम सही बोल रही हो। और फिर हम लोगों ने मैच किया, क्योंकि ना हम लोग ये शायद गल्ला मंडी में फ़र्स्ट टाइम आए हुए हैं, क्योंकि हम लोगों के घर में खुद ही इतनी खेती वगैरह होती है कि हमें कभी ये सब चीज़ों की ना ज़रूरत नहीं होती। लेकिन ज़र्दा वाला चावल जो होता है ना वो हमें मार्केट से लेना पड़ता है, जबकि नानी के यहाँ पे खुद बासमती राइस होता है, लेकिन वो वाला नहीं होता जो गोल्डन शेला राइस जिसको बोलते हैं, वो नहीं होता है। तो वही हम लोगों ने यहाँ से लिया और ये ना चालीसवें की फातिहा के लिए था। तो, तो फ्रेंड्स पता है यहाँ पे ना ऐसा हुआ था कि मैं खाला से बोली कि खाला जिस शॉप में हमने दुपट्टा लिया है आपने वहाँ पे दुपट्टे का पैसा दिया था? तो खाला ने बोला हाँ मैंने भी दे दिया है अपना। तो मैंने बोला खाला मैं तो आपके हिसाब से पैसे दे दी थी फाइव हंड्रेड, लेकिन उन्होंने मुझे रिटर्न नहीं किया। तो खाला बोली जाओ तुम शॉप में और ले लेना। तो मैं गई, फिर वहाँ पे जाके मुझे पता चला तो भैया ने बोला हाँ आप लेना, मुझसे भूल गई और मैं आपको देखा तो आप निकल गई। फिर वो पैसे मुझे मिले। उसके बाद ना मैं यहाँ पे आके चाट पैक कराई और बस का टाइम हो गया था, खाला दूसरी शॉप में चली गई थी और बहुत ज़्यादा टाइम हो रहा था, प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है जब बस से जाते हैं। फिर हम लोगों ने यहाँ पे ऑटो ली और ऑटो में ऐसे थोड़ी वीडियो ना बहुत ज़्यादा हिल-डुल सी रही है, क्योंकि ना यहाँ पे ना बहुत ज़्यादा मतलब रश होता है और ऑटो स्पीड में चलती है तो थोड़ा प्रॉब्लम हो जाती है, तो इस चीज़ को आप लोग माइंड मत कीजिएगा। और हम बस स्टॉप पहुँच चुके हैं और काफ़ी सामान हमारे हाथों में था और बस में बहुत ज़्यादा वाली भीड़ थी। तो जैसे हम बस स्टॉप में पहुँचे ना तो बस हमारे सामने से आ ही रही थी, हमारी चंदिया वाली, तो हम उसमें बैठे। लेकिन भैया बोल रहे थे बस वाले कि आप दूसरी बस से आ जाना क्योंकि भीड़ बहुत ज़्यादा थी। हम लोगों को ना कम से कम एक घंटे के बाद सीट मिली।
तो फ्रेंड्स अभी हुआ है सवा सात, सात बज के पंद्रह मिनट हो चुके हैं फ्रेंड्स, और मैं अभी आई हूँ घर और काफ़ी थकान हो गई है। तो मैं एहसान आ गया था लेने के लिए बस स्टॉप तक, नहीं तो यहाँ तक आने में तो और भी ज़्यादा हालत ख़राब हो जाती क्योंकि सामान भी काफ़ी था। और अच्छा हो गया था कि एहसान को कॉल करके हमने बुला लिया था। और बहुत ज़्यादा थकान हो गई है, जब अभी फ्रेश वगैरह होंगी और फिर मैं आपसे मिलूँगी। तो बहुत लेट हो गया है घर पहुँचने में, लेकिन ये बात भी थी ना कि हम लोग घर से बहुत लेट निकले थे, इस वजह से लेट हो गया है।
तो आप देख सकते हैं चेहरा बहुत ज़्यादा डाउन डाउन सा दिख रहा है क्योंकि थकान हो जाती है और आज मौसम भी ना बहुत ज़्यादा ख़राब था, वो तो आप लोगों ने देखा होगा। और मैं काफ़ी दिनों से हर चीज़ें सुन रही हूँ कि बहुत जगह पे मौसम ख़राब हो रहा है, तो अब हमारे यहाँ पे ख़राब हो गया और बारिश भी होना शुरू हो गई है। तो काफ़ी बारिश हुई है, जहाँ तक हम गए हैं, हमारा सफ़र था वहाँ तक हमको बारिश मिली ही है आज। तो ठीक, और पता नहीं इसके बाद मैं ब्लॉग शूट करूँगी कि नहीं, पता नहीं। और इंशाअल्लाह मैं आप लोगों से नेक्स्ट ब्लॉग में मिलूँगी, तब तक अपना रखिएगा ख्याल। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।